namaskaar dosto, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से हमारे चैनल JSR study में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हिमाचल प्रदेश के 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। दोस्तों, पहला प्रश्न देखिए, मंडी शहर के समीप कौन सा धार्मिक स्थान नागों को समर्पित है? तो ऑप्शन है कमरूनाग, माहूनाग, केलांग नाग या नागचला। तो इसका जो सही आंसर है ये है नागचला। दोस्तों, नागचला जो है मंडी शहर से करीब दस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और यहाँ पर जो है महादेव जी का मंदिर स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, Himalayas the award of light के लेखक कौन है? ऑप्शन है Norah Richard, Nicholas Roerich, Sardar Sobha Singh या अमृता शेरगिल। तो दोस्तों, इसका जो आंसर है ये है निकोलस रोरिक। अगला प्रश्न देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में हुल कॉपर माइंस स्थित है? तो ऑप्शन है मंडी, सिरमौर, चंबा या सोलन। तो इसका जो सही आंसर है यह है चंबा में। अगला प्रश्न देखिए, केलांग में कौन से बौद्ध मठ स्थित है? ऑप्शन है खरदोंग, शाशुर, नयुल या सभी। तो दोस्तों, केलांग में जो है ये सभी मठ स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न देखिए, हिमाचल प्रदेश सरकार ने किस स्थान को एचपी ज्यूडिकल लीगल एकेडमी बनाने के लिए चयनित किया है? ऑप्शन है घंडाल, तारा देवी, सपरून या कोठीपुरा। तो दोस्तों, इसका जो सही आंसर है यह है घंडाल में। अगला प्रश्न देखिए, जैतून की खेती को बढ़ावा देने के लिए हिमाचल प्रदेश का सहयोग निम्नलिखित में से कौन सा देश कर रहा है? ऑप्शन है फ्रांस, कनाडा, इटली या जर्मनी। तो इसका जो सही आंसर है ये है इटली। अगला प्रश्न देखिए, स्मार्ट सिटी मिशन के पहले चरण में हिमाचल प्रदेश का कौन सा शहर चयनित हुआ है? ऑप्शन है शिमला, धर्मशाला, मंडी या सोलन। तो इसका जो सही आंसर है ये है धर्मशाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले में फ्रूट डेमोन्स्ट्रेशन फार्म कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन है सलोह, अंजोली, झलेरा या पुबोवाल। तो इसका जो सही आंसर है यह है सलोह में। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश बड़ी जमींदारी उन्मूलन अधिनियम को कब राष्ट्रपति की स्वीकृति मिली? ऑप्शन है 1952, 1953, 1954 या 1955। तो इसका जो सही आंसर है ये है 1955। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दानव नृत्य हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र से मुख्यतः जुड़ा हुआ है? ऑप्शन है चंबा, लाहौल स्पीति, किन्नौर या कुल्लू। तो दोस्तों, ये जो दानव नृत्य है हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले से जुड़ा हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में किस प्राचीन मनीषी को पूजा जाता है? ऑप्शन है मार्कंडेय, सुखदेव, लोमस या वशिष्ठ। तो दोस्तों इसका सही आंसर है मार्कंडेय। अगला प्रश्न देखिए, हिमाचल प्रदेश के राणाओं और ठाकुरों के बारे में कौन से मुख्य सूचना स्रोत है? ऑप्शन है राजतरंगिणी, वैजनाथ की प्रशस्तियाँ, चंबा रियासत में पाए जाने वाले शिलालेख या उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर होगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्यूथल के राणा को किस वर्ष ब्रिटिश सरकार द्वारा राजा की उपाधि दी गई? ऑप्शन है 1857, 1882, 1909 एंड 1911। तो इसका आंसर होगा 1857। अगला प्रश्न देखिए, एंटीक्विटीज ऑफ चंबा स्टेट के लेखक कौन है? तो ऑप्शन है J P H Bogle, G T Bigne, J V Lyall और फोर्स्टर। तो इसका जो सही आंसर है ये है J P H Bogle. Next question देखिए, त्रिगर्त के सुविख्यात घराने के किस मुखिया ने अपनी बेटी का विवाह किरग्राम के राणा से किया जो उसके मातहतों में से एक था? ऑप्शन है हृदय चंद्र, जयचंद्र, गजमल चंद्र या द्रुपद चंद्र। तो इसका जो सही आंसर है ये है हृदय चंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सोलहवीं शताब्दी के मध्य के आसपास कुल्लू के किस राजा ने उन ठाकुरों का दमन कर दिया जो अक्सर उसकी सत्ता को चुनौती देते थे? ऑप्शन देखिए, विधि सिंह, मान सिंह, प्रताप सिंह या बहादुर सिंह। तो इसका आंसर होगा बहादुर सिंह। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन हिमाचल प्रदेश में अनुसूचित जनजाति में शामिल नहीं है? ऑप्शन है भोट, लांबा, खाम्पा या डूम। इसका जो सही आंसर है है डूम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक है? ऑप्शन है शिमला, हमीरपुर, मंडी या ऊना। तो इसका सही आंसर होगा हमीरपुर। अगला प्रश्न देखिए, वर्ष 2014 में हिमाचल प्रदेश के किस जिले में अपराधों की संख्या सर्वाधिक रही? ऑप्शन है कांगड़ा, मंडी, शिमला या सोलन। तो इसका सही आंसर होगा कांगड़ा में। अगला प्रश्न देखिए, तांगनू रोमाई जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन देखिए, सिरमौर, कुल्लू, शिमला या चंबा। तो दोस्तों ये जो तांगनू रोमाई जल विद्युत परियोजना है ये शिमला जिले में स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सौर ऊर्जा परियोजना के लिए क्षेत्र का चयन कर लिया गया है? ऑप्शन है मंडी, कुल्लू, शिमला या बिलासपुर। तो इसका जो सही आंसर होगा ये है बिलासपुर में। अगला प्रश्न देखिए, सरवरी जल विद्युत परियोजना किस नदी तट पर स्थित है? ऑप्शन है ब्यास, सतलुज, यमुना या रावी। तो इसका जो सही आंसर है ये है ब्यास नदी पर। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी जल विद्युत परियोजना निजी क्षेत्र में नहीं है? ऑप्शन है सुमेज, जोगिनी, कुर्मी या रुकटी। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है यह है रुकटी। अगला प्रश्न देखिए, कांगड़ा के किस क्षेत्र के राणा ने पानी का मार्ग खोलने के लिए अपनी बहू की बलि दी बताई जाती है? ऑप्शन है गड़ोह, कन्हियारा, चंडी या पालम। तो इसका सही आंसर है चंडी में। अगला प्रश्न देखिए, कनिंघम के अनुसार कांगड़ा रियासत समूह में कौन सी रियासत आती है? ऑप्शन है जो झेलम और ब्यास के बीच है, जो रावी और ब्यास के बीच है, जो ब्यास और सतलुज के बीच है या जो रावी और सतलुज के बीच है। तो इसका सही आंसर है जो रावी और सतलुज के बीच है। अगला प्रश्न देखिए, हचिंसन और बोगल निम्नलिखित में से किसे मुहम्मदन रियासत मानते हैं? ऑप्शन है नूरपुर, शाहपुर, दतारपुर या कुटलैहड़। तो इसका सही आंसर होगा शाहपुर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रियासतें गुलेर रियासत से उपजी शाखाएं हैं? ऑप्शन है शाहपुर और सिब्बा, सिब्बा और दतारपुर, कोटला और जसवां और शाहपुर और कोटला। तो इसका सही आंसर है सिब्बा और दतारपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ब्यास नदी धौलाधार पर्वत श्रृंखला को किस स्थान पर काटती है? ऑप्शन देखिए, रामपुर, लारजी, कांगला या कुंगटी। तो इसका सही आंसर होगा लारजी। अगला प्रश्न देखिए, कुल्लू के निर्मंड इलाके से कौन से ऋषि जुड़े हुए हैं? ऑप्शन है व्यास, वशिष्ठ, परशुराम या विश्वामित्र। तो दोस्तों कुल्लू के निर्मंड इलाके से जो है परशुराम जी जुड़े हुए हैं। अगला प्रश्न देखिए, हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले का रिवालसर गांव निम्नलिखित में से किससे जुड़ा है? ऑप्शन है पद्म संभव, लोमस, वशिष्ठ या परशुराम। दो, तो दोस्तों ये जो रिवालसर गांव है ये पद्म संभव जी से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में 2014 में मानसून के सत्र में सबसे अधिक वर्षा हुई? ऑप्शन है मंडी, सिरमौर, सोलन या कांगड़ा। तो इसका आंसर होगा सोलन में। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में हवाई खेलों का छात्रावास कहाँ है? ऑप्शन है बुंतर, गग्गल, बीर बिलिंग या जुब्बड़हट्टी। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बीर बिलिंग में। अगला प्रश्न देखिए, हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में सपनी किला कहाँ है? ऑप्शन देखिए, सांगला, मुरंग, निचार या कल्पा। तो दोस्तों ये जो सपनी किला है ये सांगला में स्थित है।
अगला प्रश्न देखिए, नाहन कोठी पंचकूला में सिरमौर के किस राजा ने बनवाई थी? ऑप्शन है कर्म प्रकाश, फतेह प्रकाश, जगत प्रकाश या धर्म प्रकाश। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है यह है फतेह प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस उपमंडल में 2014-15 में हेपेटाइटिस बी और सी के बहुत अधिक केस पाए गए थे? ऑप्शन है चंबा में भरमौर, लाहौल स्पीति में स्पीति, सिरमौर में राजगढ़ और मंडी में करसोग। तो इसका सही आंसर होगा लाहौल स्पीति में स्पीति। दोस्तों अगला प्रश्न देखिए, 2015 में हुआ all India hot weather tournament निम्नलिखित में से किस मैदान में खेला गया था? ऑप्शन देखिए, कुल्लू के ढालपुर में, चंबा के चौगान में, बिलासपुर के लुहणू में और मंडी के पडल में। तो इसका सही आंसर होगा मंडी के पडल में। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस जलाशय में प्रति हेक्टेयर मछली उत्पादन भारत में सर्वाधिक है? ऑप्शन देखिए, चमेरा, पोंग डैम, गोविंद सागर या रणजीत सागर डैम। तो इसका आंसर होगा गोविंद सागर। अगला प्रश्न देखिए, स्वां नदी पर एकीकृत जलागम प्रबंधन परियोजना ऊना में कौन सा देश सहयोग कर रहा है? ऑप्शन देखिए, जापान, नॉर्वे, जर्मनी या फ्रांस। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा जापान। अगला प्रश्न देखिए, हिमाचल प्रदेश में दूध गंगा स्कीम किस बैंक के सहयोग से चलाई जा रही है? ऑप्शन है State Bank of India, NABARD, UCO bank या पंजाब नेशनल बैंक। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश में जो है दूध गंगा स्कीम नाबार्ड बैंक के सहयोग से चलाई जा रही है। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में रेशम के धागों के कितने रीलिंग यूनिट निजी क्षेत्र में स्थापित किए गए हैं? ऑप्शन है शून्य, एक, पाँच या तेरह। तो दोस्तों इसका सही आंसर है पाँच। अगला प्रश्न देखिए, अठारह सौ तिरासी ईस्वी के आसपास जुगा आंदोलन जिसमें किसानों ने आत्मदाह किया किस रियासत में हुआ था? ऑप्शन देखिए, गुलेर, सिरमौर, कहलूर या बुशहर। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा कहलूर रियासत में। अगला प्रश्न देखिए, गुग्गा मंडली किस दिन गांव-गांव जाकर गुग्गा गाथा के गान की शुरुआत करती है? ऑप्शन देखिए, रक्षाबंधन के दिन, गुग्गा नवमी के दिन, जन्माष्टमी के दिन या नागपंचमी के दिन। तो दोस्तों गुग्गा मंडली जो है रक्षाबंधन के दिन से गुग्गा गाथा के गीत की शुरुआत करती है। अगला प्रश्न देखिए, मई 1815 में किस किले के पास अंग्रेजों और गोरखों में युद्ध हुआ जिसमें भक्ति थापा मारा गया? ऑप्शन है मलौण, कमलाह, कोटलाई या लोहगढ़। तो दोस्तों इसका आंसर होगा मलोहण।
अगला प्रश्न देखिए, कांगड़ा रियासत के किस राजा ने अपनी बेटी का विवाह ध्यान सिंह के बेटे से करने से मना कर दिया और महाराणा रणजीत सिंह के क्रोध से अपनी जान और मान को बचाने के लिए उसे भागना पड़ा? ऑप्शन है घमंड चंद, रूपचंद, अनिरुद्ध चंद और जयचंद। तो दोस्तों इसका सही आंसर है अनिरुद्ध चंद। अगला प्रश्न है, कहलूर रियासत का कौन सा राजा निसंतान मर गया और उसकी मौत के बाद उत्तराधिकार के लिए संघर्ष हुआ? ऑप्शन है महानचंद, खड़कचंद, विजयचंद और अमरचंद। तो इसका सही आंसर है खड़कचंद। अगला प्रश्न देखिए, किस वर्ष के आसपास लाहौल पर सिखों ने अधिकार कर लिया? ऑप्शन है 1814 से 15, 1830 से 32, 1835 से 36 या 1840 से 41। तो इसका सही आंसर है 1840 से 41। अगला प्रश्न देखिए, बिलासपुर रियासत के किस राजा ने भूमि कर का कुछ भाग नकदी में और कुछ उपज के रूप में लेना शुरू किया? ऑप्शन है महानचंद, खड़कचंद, जगतचंद या हीराचंद। तो इसका सही आंसर है हीराचंद। अगला प्रश्न है, बूढ़ाह और सिंह नृत्य नाटक हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र से संबंधित है? ऑप्शन है रोहड़ू जुब्बल, पांगी भरमौर, सुजानपुर नादौन या लाहौल स्पीति। इसका सही आंसर है रोहड़ू जुब्बल। अगला प्रश्न देखिए, किला लोहागढ़ हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र में स्थित है? ऑप्शन है कुटलैहड़, पौंटा, नालागढ़ या संतोषगढ़। तो इसका सही आंसर है पौंटा। अगला प्रश्न है, चिन्मय संदीपनी हिमालय आश्रम कांगड़ा जिले में निम्नलिखित में से किसके नजदीक स्थित है? ऑप्शन है ज्वालामुखी, योल, नगरोटा बगवा या बैजनाथ। तो इसका आंसर है योल। तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि आपको हमारी वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।